यह देश है ना यह भारत के संविधान से चलता है वो संविधान जो बाबा साब अम्ईट करने बनाया चाहता है वही संविधान जो भगवान राम के प्रिश्चे शुरू होता है वही संविधान कहता है कि भारत एक धर्म निर्पेक्ष राचे है हमने इसा सुना है पढ़ा नहीं है पूछना नहीं पंथ निर्पेक्ष कहा है धर्म निर्पेख्ष नहीं होते जैसे हमारे परोस में पाकिस्तान धर्म के आधार पर बना उसका क्या हाल है यह आप देख रहे हैं लोगों के पास खाने को रोटी नहीं है आतंग बाद चरम सीमा पर है जब इसलाम के नाम पर देश बनेगा धर्म के नाम पर बनेगा तो यह होगा बिल्कुल बात सही आपके लेकिन हम आपको बता दें बाकी सब पंथ हैं धर्म सिर्फ सनाता है सुप्रीम कोट के सामने ये मामला आया था और सुप्रीम कोट ने क्या का था एक्जैक वर्ड ना आपको बताता हूँ सुप्रीम कोट ने का कि भारत जैसे धर्म निर्पेक्ष देश में धर्म के आधार पर घ्रणा फैलाने की लोगों को बाटने की गुंजाइश नहीं है जी सुप्रीम कोट का हमारी तरफ से आधर है लेकिन भारत हिंदू राष्ट था है बस घोषणा की जरूरत है देखें आप रंग के नाम पर फिल्मों का विरोध करते हैं आपने कहा कि ये फिल्म नहीं चलने देंगे हम सरफ सनातन के ब्रोधियों का ब्रोध करते हैं कोई रंग से कोई व्यक्ती से किसी संप्रदाय से हमारा कोई ब्रोध नहीं सनातन के ब्रोधी से हमारा ब्रोध है वो किसी भी ब्रादरी या समुदाय या समाज का चाहे भले ही क्यों आपको ये भी समय ना होगा जिस फिल्म का आप इतना विरोध कर रहे थे जिसको आप कह रहे थे कि लोग देखने ना जाएं उसको करोडों ने देखा और वो लोग सुपर इट फिल्म हुई हो नहीं भी चाहिए हमने सुना सुधार भी किया है सुधार करके कोई करे तो फिल्मों से हमारा कोई विरोध नहीं है क्योंकि वो एक कला है और कला के परती हमारा सम्मान है लेकिन आप तो बार बार कभी आप हमिर खान की फिल्म का जिकर करते हैं तो कि वो पीके वाली मूवी बना करके भगवान को गाल पर चिपका करके संकर जी को बातरूम में बंद करता है तो क्या ये सही है जिसके प्रती हमारी आस्ता है लाखों लोग कहेंगे इस बात को सुनने के बाद जिनके प्रती हमारी आस्ता है उनके साथ ऐसा मजाग किया जाए भगवान के साथ खिलवार किया जाए क्या ये सही है और उसकी बात बोलना अगर ब्रोध है तो हम मरते दम तक ब्रोध करें श्तास्य जी मुझे कभी कभी लगता है कि चोकि आपकी उम्र कम है जैसे आप भिंडरान वाले को नहीं जानते ऐसे ही फिल्मों का इत्यास भी आप नहीं जानते एक फिल्म आई थी बैजू बावरा उसमें भजन था मन तड़पत हरी दर्शन को आज जो सबसे हिट था इसे लिखा शेकिल बनायूनी ने म्यूजिक दिया नौशाद ने गाया मुहम्मद रफी न हम आपको बहुत बिनमरता पूरवक कहें कि हम किसी भी समुधाय की बिरोधी नहीं है पुना हम कहते हैं हम रहीम को मानने वाले और कभीर का सम्मान करने वाले है हम सेख मुवारक के साथ मित्रता ने भाने वाले यह आपको समझने की जरूरत है यह मलिक मुहमद जैसी और रस खान का देश है जहां पर उनोंने भगवान का गुनगान किया हमने कभी बिरोध नहीं किया सम्मान किया रस खान के पदगाए रस खान के पुरती हमारा आधर है और भारत में सामाजिक सुहादर था बनी रही है हमारी मांग है और क्या यह नाजाइज मांग है जिन आमिर खान का जिक्र कर रहे है उनोंने जब लगान फिल्म मनाई उस फिल्म में जो भजन था जावे दक्तर ने लिखा और रह्मान ने उसका म्यूजिक दिया जी तो उसके पुरती सम्मान है हमने सुना नहीं है अभी तक उस फिल्म को देखा नहीं है पर उसके पुरती हमारा सम्मान है उसके पुरती हमारे कोई अगर वीडियो के लिए बिरोध का मिले तो दिखाई मैं भेजूँगा आपको ये आपको आपको ये आपको नम ले तो मुझसे पूछ लिए बहुत अच्छा है अब आँगे से कोशेश करेंगे लेकिन सनातन के लिए पूँच नहीं पाएंगे, सनातन पर उंगली उठाएगा, तो इधर से भी डारेक्ट सिधासा होगा, ऐसा लगता है कि जैसे आपने सनातन धर्म के नाम पर धंकिया देनी की दुकान खोल लिए, अगर किसी को ये धंकी लगती है, तो उसे लगना चाहि क्योंकि प्रतेक भारती नागरिक को बोलने का अधिकार है, और हमें भी बोलने का अधिकार है सनातन के लिए, क्योंकि हमारा जन्म सनातन के लिए हुआ, हमारा जीवन सनातन के लिए है, और हम मरेंगे भी सनातन के लिए, बोलने पर आपती नहीं है, धंकी देने पर आपती हम धंकी नहीं देते हैं सिर्फ यह कहते हैं काइदे में रहो तो फाइदे में रहो यह भारत राम का देश हैं बस हम काइदा सिखाते हैं और गुरू का काम है काइदा सिखाना धंकी नहीं गुरू क्या डाट करके धंकी देता है गुरू अगर कुमार मठका बनाता है तो भीत मेटरी बरे भी नहीं छोड़ेंगे। देखे एक उधारण में आपको देना चाहता हूँ, यूट्यूब पर मैं देख रहा था, एक वीडियो है आपका और उस वीडियो का देखने से ये इंप्रेशन आता है कि जैसे प्रधानमंतरी नरे नर्मोदी आपके दर्बार में आए और एक नहीं तीन-तीन ऐसे वीडियो आपके सवर्थों को ने बनाए, मैं आपको दिखा देता हूँ, आप बताईए कि वो आपका है, क्या नहीं तो क्या मोदी जी भी बागिश्वर्धाम सरकार के भगत हो गए है? आए दिन बागिश्वर्धाम सरकार के पास नेताओं की भीड लगी रहती है, जिसमें प्रधानमंतरी नरेंडर मोदी जी का नाम भी शामिल है, जो कुछ दिन पहले ही बागिश्वर्धाम सरकार के दर्शन करने पहुँचे थे और कहां जाता है कि कुछ दिन पहले नरेंद्र मोदी जी भी बागेश्वर धाम सरकार से अपनी अर्जी लगवाने आये थे तो आए सुनते हैं स्वयन पंडित धीरेंद्र शास्त्री से मोदी जी को ये प्रोजेक्ट लिटो जैसे बागेश्वर धाम आये मेरी जानकारी है कि तीन वीडियो हैं उनमें से एक बागेश्वर धाम का है बागेश्वर धाम के ऑफिसियल चैनल से कभी हो यह नहीं सकता है ना ऐसी भूल हो सकती है क्योंकि हमने कभी ऐसी इजाज़त नहीं दी यह बहुत बड़ी गलतियां है टियारपी के चक्कर में रोज तो लोग हमारी साधी करवा देते हैं यूटूब पर आपने सिर्फ ये भर देखा ये भी तो देखिए कि हर बार हमारी लड़की बदल दी जाती है हैपी बड़े कहीं ये कह दिया जाता एक ने न्यूज डाली थी बागे सो सरकार 23 तारीक को परनाय सुत्र में बदेंगे संतों के फौन आने लगे तो ये सिर्फ मीडिया पर चुकी बागे सो धाम बहुत सर्च हो रहा और हनवान जी भला सर्च हो क्यों ना हनवान जी तो लोगों की स्वास में ये पबन पुत्र है तो लोग बागे सो धाम बाला जी के नाम से सर्च करते हैं तो लोगों को जो कुछ यूटूब बाले हैं, सब नहीं, कुछ यूटूब बाले हैं, जो अपनी बीवर सिफ वड़ाने के चक्कर में इस प्रकार का कुकरत्य करते हैं, जो दुश पुरचार है, और बागेश और धाम ने इस पर अनेक बार कारवाई भी की, उनके खिलाप नोटिस भी भेजा, और अनेक बार डिस्कलैमर भी बागेश और धरवार में हमने दिया है, कि किसी भी प्रकार की भ्रामक जानकारी से बच रहे हैं, धाम का इस प्रकार से कोई भी लेना देना नहीं है, ये खुद की निजता के साथ वो बेफुजली के कार कर रहे हैं, और बागेश और्धामस के लिए कानूनी कारवाई भी करवाएगा, शासी जी प्रधान मंतरी को लेकर इस तरह की वीडियो पागेश और्धाम के नाम से जाएं, तो आपको नहीं लगता कि ये भूले भाले लोगों के लिए मिसलीडिंग है, लोग ऐसी बातों पर भरुसा कर बागेश और्धाम से तो हुआने कोई कर रहा हो तो खबर नहीं है, पर कर रहा जो उसके खिलाब कानूनी कारवाई की लिए, अगर आपके नाम बले भी कोई कर रहा है, तो भी आपको कोई अच्छे लेना चाहिए, आपको कुछ कारवाई की है, अने एक बार, नोटस भी बंद करवाया है, जो कई बार कोई खान के खिलाब कर देते थे हमारे लिए, कई बार कोई धमकी डाल दे, बागेश और धाम पहुंचे जैल, अब वो ऐसी हत करी है, वो पुलिस अगल बगल लगा देते थे, इनसे हमारी आपके सोसेवी प्राथना, इसको बहुत देखा ज इस प्रकार की भ्रामक जानकारी से बचे है, हम इस प्रकार कोई भी हमारा दर्वार या कथा, प्रदर्शन का विसे नहीं है, हमारी कथा और दर्वार दर्शन का विसे है तो आपकी तरफ से मोदी जी के वीडियो को ले करके क्या कारवाई की गई? इसकी हमें आज पता लगा है कि मौधी जी का बना है पूर्व में हमको वो जैलेल वाला बताया था हमें इसका ग्यान नहीं है लेकिन हम जाते ही तुरंत आपकी अदालत के बाद लीगली कारवाई F.I.R. अपने अमुक थाने पर करवाएंगे इसके अलावा और भी बहुत सारे वीडियोज है दिविन फड़नवीस का है, मनुश तिवारी का है ये भी फर्जी वीडियो है कि अरे नहीं ये तो आए थे इनके मत करवा दायो दिविन फड़नवीजी भी आय थे, मनुश तिवारी हमारे बहुत प्रियसिस हैं, वो भी आये थे, और बहुत आये है पर मौदी जी नहीं आये है ये बता देते हैं, तो इन पर फाई यार जे डिलीट ना करवा दियो आप रोग दियो लेकिन आपके एक दो सेंटेंसे हैं जिसमें आप कुछ मौदी जी कह रहे हैं मौदी जी आईए पराद है, वो भी आफिसियली बिना लीगली सहमती लिए बिना आप कोई भी वीडियो सेयर या वो नहीं कर सकता, ऐसा आप कुछ नियम हो है तो ये भी गलत है मैं आपको उता हूँ, शासी जी मैंने 40 साल होगे मुझे पत्तर कारिता में ऐसे बहुत सारे उधारण मैंने देखे हैं चंदरा सौमी को अधारण देखा था ओ, नरसी महराव के साथ उनकी तस्वीरें राजी बांदी के साथ उनकी तस्वीरें जॉन मैकेंडरो के साथ पिर भी मांग पूरी नहीं होगी अगर हिंदू राष्टा आप कह देंगे कि बन गया तो हम अखंड भारत मांगेंगे तो स्केल थोड़ा बढ़ाईए ना उनसे कहिए कि पूतिन को समझाएं कि यूकरेन से अपनी सेना वापस ले ले ये तो अंतराष्टी है क्योंकि उससे जो यूकरेन क्रिश्चन मुल्क है उनकों पता चलेगा कि सनातन धर्म की शक्ति कितनी है हम अपनी तरब से प्रती दिन बिश्व में कल्याण हो बिश्व में सांति हो ये अर्जी लगाते हैं और हनमान जी ने रामड को भी समझाया था मान जा भगवान है वापिस कर दे उजानकी माता को लेकिन जिसकी आगई हो तो हनमान जी की बातें उसे नहीं बाती है गुरू के नाते हमने भी प्राथना की अब किसी की आगई जो बताने हमारे पास लोग आते हमारा जी हम मर ना जाए अब उसको क्या कहें कि जो बता रहा है उसे भी मरना है हाद हो गई तो पागलों जिसी बात करते हैं मेरे पागल लेकिन हम से रिमान जी बड़ी बनमरता पूरवक कहें कि अगर आपको लगता है तो आपको अरजी लगाने एक बार बागिश्रधाम आदा हैं तो कुछ आपको अरजी लगानी चाहिए बिलकुल हमने प्राथना तुरंति की और हम प्रति दिन जो भी हमारे पास है चूरण चटने हम अपने गुरू जी से और बाला जी से प्राथना करते विश्व का मंगल हो सबका भला हो इससे आपको फत्मी पड़ेगा कि वो क्रिश्चन कंट्री है या इसलामिक बिलकुल भी नहीं हम तो खुद गए हैं हम तो पूरी दुनिया का मंगल की काम नहीं हम उस धर्म से हैं जहां सुदेव कुटुम्बकम की चर्चा की जाती सरवे भबन तु सुखना सरवे संतु निरा मया सब मैं मंगल हो मंगल भबन मंगल हारी हम ऐसे नहीं हम मानव ताके हैं जिसके अंदर दुख है हे बाला जी उसके संकट आप संकट मोचन है उसके संकट मिट जाए हम कोई फर्क अचार श्री दिरेंतर शास्त्री पर लगे सभी आरो और उनके जवाब सुनने के बाद अधालत इस निश्कर्स पर पहुंची है कि रिश्य और संथ परंपरा वाले इस देश में उन्हें भी अपने विचार लोगों तक पहुंचाने का अधिकार है लेकिन जिस तरह धर्म के नाम पर पाखंड और धोका धरी भी होती है सरकार स्री हरुमान जी की कृपा से उन्हें यदि कोई सिध्धी और प्रसिद्धी मिली है तो उसका उपयोग लोग कल्यान और समाज की नेतिक अध्यात्मिक उन्नती के लिए करें और देश समाज में प्रेम शांती सद्भाव का वातावन बनाने में सहयक हों शास्त्री युवा है इसलिए उन्हें जोश स्वाभाविक है प्रन्तु जोश के साथ साथ होश भी आतेंत अवश्यक है अदालत प्यक्षा करती है कि उनकी वानी में सैयम, करुणा और छमा से अभिभूत रहेगी आशा है कि धेयन के शास्त्री सानातन ध्रम के इने शास् भारती संत्र परंपरा को आगे बढ़ाते रहेंगे पूरे सोशल मीडिया पर चाया हुआ है